हेलो मेरे प्यारे बच्चों, welcome to Step Up Academy. I am Ruchi Upadhyay, your chemistry mentor. और आपको पता ही है कि हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो कौन सा चल रहा है। चैप्टर चल रहा है class 9 का matter in our surrounding. और इसमें हम क्या पढ़ रहे हैं अभी, डिटेल टॉपिक कंटिन्यूअसली आ रहे हैं और आप लोग देख भी रहे होंगे और पिछले टॉपिक भी आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो गए होंगे, जैसे कि मैटर होता क्या है, ठीक है, इसका फिजिकल नेचर कैसा होता है, प्रेजेंट क्लासिफिकेशन क्या बताया गया है, आप ये अच्छे तरीके से जान चुके हैं। इसके अलावा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैटर भी मैंने आपको समझाया था और आपको अच्छे तरीके से समझ में आ चुका होगा। अब हम जो हमारा ये थर्ड वीडियो आया है that is states of matter, कि अभी जैसे हमें पता है कि हम states of matter की बात करें तो हम फिजिकल क्लासिफिकेशन में पहले मैंने आपको बताया था कि solid, liquid और गैसेस के बारे में बात किया हुआ है। तो यहाँ पे भी मैं आपको solid, liquid और गैसेस के बारे में बात करने वाली हूँ कि इनकी ऐसी क्या प्रॉपर्टी है कि how can you define that कि it is solid, ये liquid है या ये गैसियस फॉर्म में है, वो हम बता सकें। तो हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है पहले क्या, जो हमारा फर्स्ट आएगा the three states of matter. Okay, अब जब हम three states of matter की बात करते हैं तो थ्री स्टेट में जो मैटर है, सबसे पहला स्टेट जो हमारा होता है वो देखिए ये solid है। solid के बाद हम बात करेंगे तो liquid आएगा और liquid के बाद हम करेंगे तो फिर गैशियस फॉर्म में आएगा। तो एक solid स्टेट है, liquid है और gas है। तीन के बारे में बोला गया है कि तीन फॉर्म रहते हैं अपने। क्या solid आप अच्छे तरीके से जानते हैं जैसे कि ये भी चीज़ जो है ये solid है, ठीक है। यहाँ पे देखिए मेरे हाथ में ये पेन है, solid है, मैंने मोबाइल ले रखा है, solid है। यदि मैं यहाँ पे बॉटल की बात करूँ तो it is also solid, लेकिन इस बॉटल में पड़ा हुआ ये जो पानी है इट इज liquid. ये क्या है, liquid है, इट कैन बी फ्लो, है ना। बहुत सारी हम प्रॉपर्टी डिस्कस करने वाले हैं। तो इसमें जो पानी है वो भी क्या है, ये liquid है, ठीक है ना। एटमॉस्फेयर में जो एयर है यदि हम बात करें तो वो गैशियस फॉर्म में कहना था, कुछ इनविजिबल है, कुछ विजिबल होते हैं, कुछ हम रिएक्शंस करते हैं सडनली gas फॉर्मेशन होता है तो वो क्या है, gas है। तो हम उसको देख के बोलते हैं हाँ भाई ये gas है। तो solid, liquid और gas, ये तीन स्टेट बताई गई हैं। तो वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे एक एक के बारे में। तो पहले यहाँ पे जो हम बात करेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ solid की हम बात करेंगे कि इनकी क्या प्रॉपर्टीज होती है। तो पहली बात बोली गई है solid have definite shape and volume. एक सिंपल सी बात है, मेरे पास ये, ये मोबाइल है और आप इसको ही देखेंगे तो एक तरीके से देखा जाए इसका एक डेफिनेट शेप है और एक इसका क्या है, सिंपल सी बात है, यहाँ लिखा भी हुआ है कि डेफिनेट शेप के साथ साथ इसका वॉल्यूम भी क्या है आपका कहीं ना कहीं देखा जाए तो डेफिनेट है। तो solid को आप देख रहे हैं कि आप कहीं ना कहीं आप हैमरिंग करेंगे या इसके शेप को चेंज करने की कोशिश करेंगे किसी एक्सटर्नल थिंग से, तब जाके ये चेंज होगा। अदरवाइज ऐसे तो इजीली ये चेंज नहीं होगा कि आपने फटाफट थोड़ा देखा और ये आ, अचानक ही आपका इस टाइप का शेप का है, अचानक कोई दूसरा शेप हो गया, तो इट इज़ नॉट पॉसिबल ना कि आपने इसको जहाँ रख दिया वैसे वैसे शेप का हो गया। तो इसका एक डेफिनेट शेप है और डेफिनेट क्या है, वॉल्यूम है। तो जो मैं बात कर रही हूँ किसकी, मोबाइल के लाइक एक solid में बात करते हैं। Next, the space between the particles is minimum. क्या होता है, एक सिंपल से देखिए यहाँ पे solid का स्ट्रक्चर दिया है बच्चों, और यहाँ पे ये आपको एक सपोज के फॉर्म में समझना है कि देखिए इनके बीच में जो स्पेसेस हैं दैट इज वेरी मिनिमम, बहुत ही कम इनके बीच में स्पेस होता है, ठीक है। तो आपको खुद भी पता है कि कोई भी मैटर है वो किससे बने हुए हैं, पार्टिकल से बने हुए हैं। There are so many particles, okay. वो जो पार्टिकल्स हैं वो एटम्स भी हो सकते हैं और वो मॉलिक्यूल भी हो सकते हैं। तो ये जो पार्टिकल से बने होते हैं, तो ये जो मैटर के जो पार्टिकल्स हैं इनके बीच में देखिए यहाँ solid की यदि हम बात करते हैं तो solid के जो पार्टिकल्स हैं देखो इनमें बहुत ही मिनिमम स्पेस होता है। तो यहाँ पे बोला the space between the particle is minimum, बहुत ही कम होता है। देखा जाए तो अपनी जगह पे थोड़ा बहुत वाइब्रेट हो सकते हैं, इतना ही स्पेस होता है। अब इनके बीच में जो बोला गया है स्पेस मिनिमम है, उसका रीजन क्या है? मेन इसका reason the force of attraction between the particle is maximum, क्योंकि जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो क्या है, मैक्सिमम है इनके बीच में, और मैक्सिमम होने के कारण ज़्यादा इनके बीच में स्पेस नहीं है। जैसे कि मैंने एक एग्जांपल आपको कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैटर में बताया था कि, उम, जो particles of matter attract each other, मैंने बोला था। उसमें मैंने आपको तीन कंडीशन बताई थी कि एक ग्रुप है, झुंड है, जिसमें लड़कियां डांस कर रही हैं और वो लड़कियों ने एक दूसरी कमर को पकड़ा है बहुत टाइटली और फिर डांस कर रही हैं, ठीक है। एक मैंने बताया था जिसमें उन्होंने सिर्फ अपने हाथ को होल्ड कर रखा है, फिर दूसरे ने उसके हाथ को होल्ड कर रखा है। और एक मैंने बताया था ग्रुप था ऐसा जिसमें उन्होंने सिर्फ फिंगर से टच कर रखा है, फिंगर टू फिंगर टच कर रखा है एक दूसरे से। और मैंने बताया कि किसके बीच में ज़्यादा अट्रैक्शन होगा, कौन सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होगी, तो हम क्या बोलेंगे, जो उन्होंने कमर में हाथ डाल के स्पेशली किया था। ऐसे ही बात किया जाए तो solid में स्पेस कम होता है due to strong force of attraction. ये स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के कारण ये बहुत क्लोज होते हैं, क्लोजली पैक्ड होते हैं बच्चों, है ना। तो ये कारण the movement of the particle is minimum. जब ये क्लोजली पैक्ड है due to strong force of attraction, इनके बीच में इतना स्पेस भी नहीं है, तो नेचुरल सी बात है दे कांट मूव, ये इतना मूवमेंट भी नहीं होगा, तो मूवमेंट भी कैसा होगा इनका, मिनिमम होगा। दे आर लीस्ट कंप्रेसिबल। भाई कंप्रेसिबल की बात की जाए तो मैं तो बोलती हूँ नेग्लिजिबल ही है, ठीक है ना। आप कंप्रेस्ड की तो बात ही ना की जाए, solid liquid ठीक है, लेकिन यहाँ पर तो एक तरीके से बोलते हम नेग्लिजिबल ही बोल सकते हैं। और सेम विद यहाँ पे बोला डिफ्यूजन, जो कि लीस्ट बोला गया है, NCERT की बुक में लीस्ट ही लिखा हुआ है, लेकिन देखा जाए तो मैं यदि बोलती हूँ डिफ्यूजन इज नेग्लिजिबल।
solid में कंपेयर में liquid और गैशियस फॉर्म में डिफ्यूजन है, ठीक है ना, लेकिन आपको इसमें यदि हम solid की बात करें तो लीस्ट मान सकते हैं इन सम केसेस, बट मेरे, मेरा जो कहना है नेग्लिजिबल है कि डिफ्यूजन ना के बराबर है, ठीक है ना। और सेम विद यहाँ पे ये भी वाली कंडीशन कंप्रेसिबल की भी बात करें तो solid की भी यदि बात करें तो it is very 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 मतलब नेग्लिजिबल ही बात कर लो इसका भी कि ये भी कंप्रेसिबल एक तरीके से नहीं होते हैं। तो क्या प्रॉपर्टी समझ में आई कि इनके स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, that's why they are closely packed, इनके बीच में इतना मूवमेंट नहीं होता, इनके बीच में इतना स्पेस नहीं होता, इनका डेफिनेट शेप होता है, इनका डेफिनेट वॉल्यूम होता है, ठीक है। तो ये कुछ इनकी प्रॉपर्टीज हैं किसकी हम जो बात कर रहे हैं solid की। अब मैं ये बात करूं प्रॉपर्टीज ऑफ liquid, तो solid को देखते हुए कंपेयर करो बच्चों तो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आने वाला है। जैसे कि हम बात करें यहाँ पे शेप की, तो इनका भाई शेप डेफिनेट नहीं होता, बट इनका जो वॉल्यूम है वो डेफिनेट होता है। अब वो कैसे डेफिनेट होता है, जैसे अभी आपने मोबाइल देखा था, मैंने कहा था कि इनका मोबाइल का शेप डेफिनेट है और इसका वॉल्यूम भी डेफिनेट है, लेकिन देखो यहाँ पर ये मैंने बॉटल में पानी लिया हुआ है, ठीक है, तो देखो क्या इसका शेप डेफिनेट है, मैंने इसे बॉटल में लिया तो ये बॉटल में हो गया। अब यदि मैं पानी को थोड़ा सा देखो, माना कि कुछ ही पानी लूंगी अभी तो थोड़ा सा, तो ये इसके शेप में हो गया, ठीक है ना। माना कि ये कम है, माना इसमें मैंने ज़्यादा लिया हुआ है, लेकिन मैं वॉल्यूम की बात करूं तो वॉल्यूम क्या होगा, देखिए आप वॉल्यूम तो हमेशा सेम रहेगा। मैंने यदि 50 एम एल लिया है तो आप यदि छोटा सा भी बाउल लोगे उसमें 50 एम एल आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। लेकिन शेप की बात मैं यहाँ पे करूँगी कि देखिए यहाँ पे बॉटल में पानी ऐसे शेप में था और यहाँ पे मैंने पानी देखिए छोटे से इसके कैप में ले लिया तो शेप अलग हो गया। मतलब पानी का शेप कभी भी डेफिनेट नहीं होता है बच्चों, वो आप जिस भी कंटेनर में, जिस भी बॉटल में या बकेट में या मग में या बाउल में आप जिसमें भी रखोगे वो वैसा शेप ले लेगा। हाँ, वॉल्यूम ज़रूर उसका क्या रहेगा, डेफिनेट रहेगा। यदि आपने लिया हुआ तो ये इसमें इस तरीके से आ गया, यदि आपने बाउल में ही इतना लिया तो बाउल में आ जाएगा, लेकिन शेप विल बी चेंज। तो क्या होगा, हम जो समझ रहे हैं क्या कि liquid के पास हम जो बात करेंगे कि इनका भाई शेप तो डेफिनेट नहीं होता, आप इसको बॉटल में रखोगे तो उस शेप में होगा, बाउल में रखो तो बाउल के शेप का होगा, मग में रखोगे तो मग के शेप का होगा, ग्लास में रखोगे तो ग्लास के शेप का होगा। ये डिफरेंट डिफरेंट शेप में कन्वर्ट हो सकता है, लेकिन क्या चेंज नहीं होगा, वॉल्यूम चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पे ये चीज समझ में आ रहा है, the space between the particle is more than solid and less than gases. यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो इनके पार्टिकल्स हैं इनके बीच में स्पेसेस थोड़े से क्या होते हैं, solid के कंपेयर में इनमें स्पेसेस ज्यादा होते हैं। जैसे solid का यदि मैं बोलूँ, solid इतने पास पास थे, आप देख रहे हो इतने पास पास solid के पार्टिकल्स थे, तो मैं liquid के पार्टिकल्स की बात करूंगी तो वो थोड़ा थोड़ा इनमें के बीच में क्या होगा, दे हैव स्पेस। क्यों स्पेस होगा, बिकॉज फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इनके बीच में क्या होगा, कंपेयर टू solid कम होगा।
कंपेयर टू solid इसमें क्या होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा और अट्रैक्शन कम होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा तो क्या होगा, आप देखेंगे कि इनका जो स्पेस है इनके बीच में इंटरमॉलिक्यूलर स्पेसेस आपको दिखाई पड़ने लगेंगे और ये थोड़ा बहुत मूव भी कर लेंगे, solid के कंपेयर में अच्छा खासा ये मूव कर पाएँगे, ठीक है ना। मैं एक पॉइंट इसमें और भी बात करूं तो काइनेटिक एनर्जी, ठीक है ना, काइनेटिक एनर्जी की भी यहाँ पे कंडीशन आती है कि आप solid में देखेंगे तो मिनिमम काइनेटिक एनर्जी होता है, लेकिन जैसे जैसे हम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ओवरकम करते जा रहे हैं काइनेटिक एनर्जी इसमें बढ़ती जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे देखिए force of attraction compare to solid क्या है, कम है, तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, थोड़ी सी ज्यादा हो जाएगी, ठीक है ना। तो अब ये चीज देखा आपने, तो यहाँ पे मैंने क्या बोला कि the space between the particles is more than solid, but gaseous के कंपेयर में क्या होता है, कम होता है। The force of attraction between the particle आपको पता है solid से ज्यादा, solid से कम होता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और गैशियस से ज्यादा होता है। तो यहाँ पे देखिए लिखा है less than solid and more than gases. The movement of the particle is the intermediate. Why intermediate? Solid से ज्यादा होगा, gas से कम होगा, क्योंकि इनको इतनी स्पेस मिल रही है कि दे कैन मूव, बट यहाँ कंडीशन क्या रहेगी, इंटरमीडिएट वाली कंडीशन इसमें रहेगी। तो liquid आपको समझ में अच्छे तरीके से आ गया होगा कि liquid का क्या है। अब हम इतने ही कुछ पॉइंट्स को गैशियस में देख लेते हैं। solid देख लिया, liquid देख लिया, अब हम gas की बात करते हैं। यहाँ पे लिखा है gas का कोई, देखो gas have no definite shape और फिक्स्ड वॉल्यूम। इनका ना ही डेफिनेट शेप होता है देखा जाए तो, और ना ही तरीके से देखा जाए तो फिक्स्ड वॉल्यूम की बात की गई है। Gas occupy the whole space of the container, वो पूरे कंटेनर का एक स्पेस को पूरा कंटेनर का ले लेगा, ठीक है ना। gas को आप दीदी देखा जाए तो थोड़ा सा ही वॉल्यूम है, लेकिन वो पूरे के पूरे कंटेनर को क्या कर लेगा, ऑक्यूपाई कर लेगा। तो इसका ना ही डेफिनेट शेप होता है और ना ही इसका हम बोले फिक्स्ड वॉल्यूम होता है। यदि हम स्पेस की बात करें तो इनके पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस बहुत होते हैं, ठीक है ना। जो इनके पार्टिकल होते हैं इनके पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस अच्छा खासा होता है। बच्चों देखिए ये आपके सामने दिया भी हुआ है, अच्छे खासे स्पेसेस इनमें दिख रहा है बिकॉज इनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत कम होता है। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जितना ज्यादा होता जाएगा उतना ही वो क्लोजली पैक्ड होते जाएँगे। ध्यान देना बच्चों, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जितना ज्यादा होता जाएगा उतना ही उनके बीच में इंटरमॉलिक्यूलर स्पेसेस कम होता जाएगा और वो क्लोजली पैक्ड होते जाएँगे। और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जैसे जैसे मिनिमम होता जाएगा वो क्या होगा, उनको स्पेस मिलता जाएगा, ठीक है ना, और वो दूर होते जाएँगे। तो solid में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा था तो वो क्लोजली पैक्ड थे, बहुत पास में थे, स्पेस कम था। solid के कंपेयर में liquid में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम था तो उनमें थोड़े स्पेसेस आपको दिखाई पड़े। और हम बात करेंगे gas में, तो gas में क्या हुआ, आपने gas में देखा कि इसमें अच्छा खासा स्पेस है बिकॉज फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इसमें क्या है, बहुत ही कम होता है, तो मिनिमम होता है इसमें। दैट अब पार्टिकल्स की बात करें मूवमेंट की, तो इनके मूवमेंट जो होता है वो भी बहुत ज्यादा मैक्सिमम अच्छा खासा होता है। दे आर मोस्ट कंप्रेसिबल।
अच्छे खासा क्या होते हैं, कंप्रेसिबल होते हैं। Their rate of diffusion is more than solid and liquid. देखा जाए तो liquid में डिफ्यूजन होता है और स्पेशली गैशियस फॉर्म में होता है, लेकिन गैशियस में बहुत ज़्यादा हाईली डिफ्यूज़न देखा गया है और उसके कंपेयर में liquid में थोड़ा सा कम है। लेकिन solid की यदि मैं बात करूँ दैट इज नेग्लिजिबल ही मैं मानती हूँ, या आप लीस्ट बोल सकते हो इसको, ठीक है। और कंप्रेसिबल की यदि बात करें तो गैशियस फॉर्म में कंप्रेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है ना, हद से ज़्यादा जो होता है मोस्ट कंप्रेसिबल वो क्या है, गैशियस फॉर्म है। तो ये आपने कुछ प्रॉपर्टीज देख ली। अब यहाँ पे देखिए आपके सामने लिखा भी हुआ है कि रिजिड होते हैं, फिक्स शेप होता है, फिक्स वॉल्यूम होता है, कैन नॉट बी स्क्वैश, इसको नहीं कर सकते हैं, ये रिजिड नहीं होते हैं, इवन ये भी रिजिड नहीं होते हैं, लेकिन इनका शेप फिक्स नहीं होता, इधर भी शेप फिक्स नहीं है, फिक्स वॉल्यूम है, यहाँ पे फिक्स वॉल्यूम नहीं है, can not be squashed, can not be squashed, मतलब कि देखा जाए तो स्क्वैशिंग की इसमें चीज़ जो बोली गई है वो नहीं आएगा। देन नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे why solid liquid and gases have different property, ठीक है ना। ऐसा रीजन क्या है, आप तो प्रॉपर्टी देख के ही बता दोगे कि solid liquid और गैसेस के प्रॉपर्टीज क्यों अलग-अलग है, लेकिन कुछ चीजें आपको ध्यान देनी है। एक है स्पेसेस की बात की जाए, एक आपको स्पेस देखना है, तो स्पेसेस की बात की जाए तो solid में सबसे मिनिमम होता है, liquid में कंपेयर टू solid ज़्यादा होता है, और मैक्सिमम किसमें होता है, गैशियस फॉर्म में होता है। यहाँ स्पेसेस आपको दिखाई पड़ रहे हैं। स्पेस के अलावा यदि हम बात करते हैं तो दूसरी चीज़ जो आपको बोलते हैं वो है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। तो solid में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, liquid में से लेस होता है और नेग्लिजिबल होता है gas में। That's why why solid liquid and gases are different properties. तो एक प्रॉपर्टी आप स्पेस की बात करेंगे, दूसरा किसकी बात करेंगे, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की बात करेंगे, जिस कारण से हम इसको बोलते हैं कि हाँ भाई ये डिफरेंट है। और दूसरा मूवमेंट ऑफ पार्टिकल, तो मिनिमम होता है solid में, मोर होता है liquid में, और कंपेयर टू इन दोनों सबसे ज्यादा मैक्सिमम किसमें होता है, gas में। जो आप प्रॉपर्टी समझ चुके हैं क्यों काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स की बात कर रहे हो। काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स कब डिपेंड करेगा, जितना उनके बीच में क्या होगा, स्पेसेस बढ़ता जाएगा, जितना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होता जाएगा उतना ही काइनेटिक एनर्जी बढ़ता जाएगा। तो solid में मिनिमम होगा काइनेटिक एनर्जी और गैशियस फॉर्म में सबसे ज्यादा क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी रहेगा आपका। तो ये आपको समझना होगा। फिर देखिए यहाँ पे कुछ आपको डिफरेंसेस बताए हुए हैं, क्या दे हैव फिक्स शेप, आपको पता है they don't have fix shape, they don't have fix shape. यहाँ वॉल्यूम फिक्स्ड है, यहाँ पे भी फिक्स है, यहाँ पर फिक्स नहीं होगी। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मैक्सिमम होता है, कंपेयर टू solid कम होता है और इसमें नेग्लिजिबल होता है। कांट कंप्रेस, आप नहीं कर सकते solid कंप्रेस, यहाँ पे भी देखा जाए तो नहीं कर सकते कंप्रेस, और यहाँ पे देखो तो अच्छा खासा आप क्या कर सकते हो, कंप्रेस कर सकते हो। वो क्या है, हमारा gas होता है, जिसको हम कंप्रेसिबल, सबसे मोस्ट कंप्रेसिबल यदि कोई चीज है तो वो क्या है, gaseous form. Kinetic energy of the particle minimum होता है, क्यों मैंने बताया, जितना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होगा उतना काइनेटिक एनर्जी कम होगी, ठीक है ना। जितना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आप ओवरकम करते हो जितना कम होता जाएगा उतनी काइनेटिक एनर्जी बढ़ती जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे देखिए हाई डेंसिटी होती है और ये कांट फ्लो, बह नहीं सकता है। यहाँ पे देखिए देखा जाए तो इसके कंपेयर में ज़्यादा होता है।
लो डेंसिटी होती है as compare to what, solid, और ये भी क्या है, कैन फ्लो, मतलब फ्लूइड्स हैं तो फ्लो कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सबसे मैक्सिमम होता है, डेंसिटी कम हो जाती है यहाँ पर, और कैन फ्लो, ये अच्छा खासा फ्लो कर पाता है। तो आपने देखा क्या कि ये कुछ प्रॉपर्टीज थी जो मैंने आपको बताई, किसकी, solid, liquid और gas की। अभी जब मैं आगे आपको बताऊंगी कि the change of state of matter, यही solid, liquid और gas की जो प्रॉपर्टी मैं आपको बता रही हूँ, उसका बताने का सिर्फ रीजन ये है कि आप समझ जाओ, अभी हम जब स्टेट को चेंज करेंगे और जब स्टेट चेंज होता है तो बाय अप्लाइंग टेम्परेचर और बाय प्रेशर होता है। मोस्टली टेम्परेचर में होता है, कहीं टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, कहीं टेम्परेचर हम क्या करते हैं, डिक्रीज करते हैं। तो रोल यहाँ पे जब आप देखोगे आगे, जब मैं पढ़ाने वाली हूँ बच्चों, कि जैसे माना कि solid से liquid में आप कन्वर्ट कर रहे हो, तो solid से liquid क्या हुआ, मेल्टिंग हो रही है, है ना, मतलब टेम्परेचर आप दे रहे हो, टेम्परेचर को आप इंक्रीज करोगे तो आप बार-बार वहां एक ही पॉइंट देखने वाले हैं, एक दो point, like force of attraction overcome हो रहा है, काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है, यही पॉइंट बार-बार उसमें बोले जाएंगे और अपने को माइंड में यही लेके चलना है, क्या, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्लियर है, किसमें ज्यादा है किसमें कम है, आपको ये प्रॉपर्टी से समझ में अच्छे तरीके से आ चुका होगा। दूसरा आपको क्या जानना है, kinetic energy force of attraction पे कैसे डिपेंड करती है। तीसरी चीज, काइनेटिक एनर्जी किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, टेम्परेचर के। तो टेम्परेचर बढ़ रहा है तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन घट रहा है। कुछ पॉइंट आपको दिमाग में रखने होंगे बच्चों, और आप स्टेट्स को वेरी वेरी इजीली चेंज करते जाओगे, solid से liquid, liquid से gas, मतलब आपको कोई भी कंफ्यूजन कहीं आने वाला नहीं है। तो नेक्स्ट जब मैं पढ़ाने वाली हूँ कि change of state of matter और उसमें टेम्परेचर को कहीं बढ़ा रहे हैं तो कहीं घटा रहे हैं, तो आपको बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होगा, वो भी क्लियर हो जाएगा, क्योंकि बच्चों को बहुत उसमें कंफ्यूजन होते हैं। इसलिए आज आपको प्रॉपर्टी पढ़ाना जरूरी था और मेरे ख्याल से प्रॉपर्टीज आपको अब अच्छे तरीके से समझ में आ चुकी होगी। Thanks for watching this, bye bye.